महिंदर थार लाखों लोगों के लिए एक एमोशन है तो आज मैं कुछ डीटेल्स बताने जा रहा हूँ हाल में आई महिंदर थार 4x2 के बारे में क्योंकि महिंदर ने 4x2 की प्राइस जो है रिवील कर दी गई है और आप ये सुनके चौक जाओ के ये गाड़ी 9.5 लेक रुपे से शुरू हो के 13.5 लेक रुपे एक शुरूम प्राइस तक जाने वाली है और इंटरेस्टिंग इसलिए है क्योंकि जो अभी थार आती है वो खोद 13.70 लेक रुपे से स्टार्ट होती है और 17 लेक रुपे तक जाती है तो अब आप अपने थार के शौक को पूरा भी कर सकते हैं इस कम प्राइस के अंदर पर इस प्राइस का भी एक राज है और जो राज है वो यह है कि जो सुरुवात के 10,000 लोग इस गाड़ी को बोगिंग करेंगे यह प्राइस इफ उन लोग के लिए ही है तो वेट किसका जल्दी से इस गाड़ी को बुक कर लीजिए पर बुक करने से पहले कुछ बात हैं मैंदा थार 4x2 के बारे में जलू जान लीजिए तो इसके अंदर आने वाला डिजन इंजन जो की 2.2 लिटर का आता था वो 1.5 लिटर के अंदर आने वाला है और यह सारे इंजन मैनुल टांस्मिशन के अंदर ही आएंगे और बात करने पैट्र इंजन के बारे में तो वो सेम ही आपको इंजन देखने लिए मिलेगा जो की 2.2 लिटर का होने वाला है पर इस गाड़ी के टॉर्क में आपको कोई भी कमी नहीं देखीगी जो की अभी भी आपको 300 एनम तक का ही देखने लिए मिलेगा दोनों ही इंजन उप्शन में और थार 4x2 में तीन वेरीन आपको देखने लिए मिलने वाले हैं तो पहला है AX जो की डीजल मैनुवल के साथ आएगी और इसकी प्राइज रहने वाली है 9.99 लेक रुपीज तो अगला वेरेंट है AX जो की डीजल मैनुवल इंजन में ही आएगी और इसकी जो प्राइज दिनने वाली है वो है 10.99 लेक रुपीज और इसके लास्ट वेरेंट का नाम भी AX है जो की आपको पैट्रॉल के अंदर देखने मिलेगी पर इसका टाइजमेशन आपको आटोमेटिक भी देखने मिलेगा और जो की प्राइज होने वाली है वो भी आपको 13.49 लेक रुपीज एक शूरुम होगी और सेफटी के मामलें गाड़ी को 4 स्टार मिले हुए है और यह अपने सेगमेंट में सच में एक किंग है तो इसके अंदर आपको कुछ चीजें मिसिंग होने वाली है तो सबसे मेन चीज चीज है वो है 4x4 की बैजिंग तो इसके अंदर आपको 4x2 की बैजिंग देखने ल और साथ महीं थार के लिए महिंद्रा ने तो नए करड़ ऑप्शन भी इंट्रेड्यूस किये हैं जो कि हैं वाइट और ब्रॉंज और वहीं साथ महीं इसकी कॉंपिटेटर जिननी भी आने वाली है इंडिया के अंदर पर आप ये देखना है कि उसकी प्रैस क्या होने वाली ह दोर्ट के कnalरे में और और अगर आपको ये गाड़ी अच्छी लगी हो ग्राही अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हुँए तो वीडियो को लाइक किजीगा चैनल पे नहीं हो तो चाल्साइब किजीगा तो वीडियो देखने लिए श्करिया धनेवाद